नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है GAJKESARI BIO CLASSES में। और हम जो हमने जो पिछली बार पिछले वीडियो में जो पढ़ा था वो बीएससी 1st ईयर जूलॉजी का जूलॉजी में पेपर थर्ड का यूनिट फर्स्ट चल रहा था, साइटो सेल, सेल बायोलॉजी। इसमें स्ट्रक-, पहला चैप्टर था structure and function of the cell, ठीक है। तो इसके बारे में हम, अ, पढ़ रहे थे। तो स्ट्रक्चर ऑफ सेल में हमने स्ट्रक्चर के बारे में समझा दिया था, स्ट्रक्चर बनाकर समझा दिया था। इसके सेल ऑर्गेनेल्स रह गए थे समझने के लिए। सेल ऑर्गेनेल्स में हम समझ रहे थे कौन सा सेल ऑर्गेनेल समझ रहे थे, साइटोप्लाज्म हम समझ चुके थे कि साइटोप्लाज्म क्या होता है। इसके बाद अगला था साइटोप्लाज्म के बारे में हम समझ चुके थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन। नेक्स्ट था प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो क्या होती है, आउटर मोस्ट कवरिंग होती है पूरी सेल की। एनिमल सेल के सबसे बाहर जो कवरिंग पाई जाती है वो कहलाती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो outer most cell, outer most covering. और ये क्या काम करती है, प्रोटेक्शन का काम करती है सेल को, सारे ऑर्गेनल्स को बांध कर रखने का काम करती है। और मेन फंक्शन इसका क्या होता है कि ये ट्रांसपोर्ट का काम करती है, विशेष मॉलिक्यूल्स को सेल के बाहर ट्रांसपोर्ट करती है और विशेष मॉलिक्यूल्स को, स्पेसिफिक मॉलिक्यूल्स को सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और ये बनी होती है लिप-, लिपोप्रोटीन की, ठीक है। तो ये बनी हुई किसकी होती है, लिपोप्रोटीन की बनी हुई होती है। ट्रांसपोर्ट का काम करती है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट करती है, ऑस्मोसिस विधि द्वारा करती है, फैगोसाइटोसिस विधि द्वारा करती है, पिनोसाइटोसिस विधि द्वारा करती है, ठीक है। तो इस प्रकार ये ट्रांसपोर्ट का काम भी करती है। इसके बाद आता है राइबोसोम, सही है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपको समझ में आ गया। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है वो क्या होती है, सबसे बाहर वाली कवरिंग होती है। और सबसे बाहर वाली कवरिंग होने के कारण ये सब बाहर के एनवायरनमेंट से सेल को, सेल की रक्षा भी करती है। अंदर जो भी मॉलिक्यूल्स बनते हैं इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स, उनको ये बाहर सेल के बाहर भेजती है। और बाहर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो इसके लिए आवश्यक होते हैं सेल के लिए, उनको ये भीतर की तरफ ग्रहण कर लेती है। पिनोसाइटोसिस विधि द्वारा जो होता है लिक्विड भोजन को ये ग्रहण करती है। और फैगोसाइटोसिस विधि द्वारा ये, फैगोसाइटोसिस विधि द्वारा ये सॉलिड भोजन को ग्रहण करती है। तो ये ट्रांसपोर्ट का काम भी करती है। इसके बाद आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हिंदी में अंतःप्रद्रव्य जालिका कहते हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। ये क्या काम करता है? सेल के अंदर पाया जाता है और सेल को एक स्केलेटन प्रदान करता है, एंडोस्केलेटन का काम करता है। एंडोस्केलेटन क्या काम करता है? हमारे शरीर के अंदर एंडोस्केलेटन क्या है? हड्डियां हैं, कंकाल तंत्र है। ये कंकाल तंत्र क्या काम करता है? हमें एक शेप देता है। ऐसी कोशिका को शेप देने का, आकार देने का जो काम करता है वो कौन करता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम करता है। तो ये क्या काम करता है? शेप देता है सेल को, आकार प्रदान करना। तो इसका जो मेन फंक्शन क्या होगा? सेल को, कोशिका को, सेल को आकार प्रदान करना इसका मेन फंक्शन हो गया। ठीक है, इसमें दो भाग बताए थे हमने सेल समझाते समय, स्ट्रक्चर समझाते समय, कि इसमें एक तो वो भाग होता है जिस पर राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं, उसे हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, और वह भाग जिसके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। ठीक है, इसके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं इसलिए रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। और राइबोसोम का जो काम होता है वो क्या होता है? प्रोटीन का निर्माण करना, प्रोटीन सिंथेसिस। ठीक है।